हे दोस्तों, welcome to Acquisitive Education. आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि क्या होगा अगर किसी व्यक्ति को यहाँ पे coronavirus के दो अलग-अलग वेरिएंट एक समय पे ही हो जाएं। ये केस यहाँ देखने को मिला है Belgian वुमेन का, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डाउट भी रह जाता है कि अगर ऐसा हो कि किसी व्यक्ति को दो वेरिएंट अलग-अलग, मान लीजिए एक Alpha और एक Beta हो जाए, जैसे कि Belgian वुमेन को हुआ था, एक बेल्जिया की रहने वाली औरत थी, उन्हें ये केस देखने को मिला था जिनकी उम्र 90 वर्षीय थी। इसी को हम लोग इस केस को भी डिस्कस करेंगे, आखिरकार क्या था ये केस। और इसके बाद हम लोग ये भी देखेंगे कि जो डॉक्टर हैं और जो बड़े-बड़े आप कह सकते हैं यहाँ पे रिसर्चर हैं जो कि इस बात पे रिसर्च कर रहे हैं, उनका क्या मानना है, क्या ऐसा पॉसिबल है, और अगर ऐसा पॉसिबल है तो क्या ये बहुत रेयर चीज़ है या फिर हमें इससे डर जाना चाहिए कि ऐसा भी हो सकता है और कितना खतरा होने वाला है। सब कुछ हम अपनी आज की वीडियो में इन डिटेल पढ़ने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले उस न्यूज़ के बारे में जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है और ये सवाल जहाँ से उठ के आता है। तो 90 वर्ष की एक Belgian वुमेन है जिन्हें बताया जाता है कि उनका पहला केस रिपोर्ट करा गया है और उन्हें दो अलग-अलग वेरिएंट SARS-CoV-2 के एक टाइम पे हुए थे। यहाँ बताया जाता है कि उन्हें मार्च में ही, इस साल ही मार्च में ये पता लगाया गया कि उन्हें दो अलग-अलग वेरिएंट Alpha और Beta वेरिएंट, पहला UK और का डिटेक्ट करा गया था, दूसरा South Africa में उन्हें डिटेक्ट करा गया उनके अंदर। और जैसे ही उन्हें अस्पताल में भर्ती करा गया उसके 5 दिन के अंदर ही अंदर उनकी मृत्यु हो गई थी। अब ये केस तो है बहुत पहले की बात, लेकिन इसे अभी हम लोग क्यों डिस्कस कर रहे हैं? देखिए, बात दरअसल ऐसे हुई है कि यहाँ पे यूरोपियन कांग्रेस की जो clinical microbiology and Infectious Diseases है, उनका एक एनुअल प्रोग्राम होता है, यहाँ पे उन्होंने इस बात को डिस्कस करा है। ओके, तो इस वजह से हम लोग यहाँ पे आज इस वीडियो में इसके बारे में देखने वाले हैं कि पूरी बात इन डिटेल पढ़ेंगे कि क्या ऐसा पॉसिबल है और ऐसा पॉसिबल है तो इसका कितना ज़्यादा खतरा होने वाला है। सबसे पहले बता दूं मैं आपको कि ये कोई सरप्राइजिंग चीज़ नहीं है, एक साथ डबल इन्फेक्शन होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हाँ, हमने ये चीज़ बहुत बड़ी बात यह है कि पहला केस ही में देखने को मिला है, लेकिन ऐसा आप नहीं मान सकते कि, आ, नहीं मान सकते हैं कि ये पहली बार ही होगा। तो सरप्राइजिंग कोई भी चीज़ नहीं है। हाँ, लेकिन रेयर ज़रूर हो सकता है, ये बात यहाँ पे एक्सपर्ट्स ने कही है। ये जो इन्फेक्शन होते हैं ये मल्टीपल लोगों के लिए शॉर्ट पीरियड टाइम पे होते हैं। मतलब कि आप मान सकते हैं जैसे कि किसी इंसान को अगर इन्फेक्शन हुआ है तो वो शॉर्ट पीरियड टाइम तक ही लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है उसके थ्रू। यहाँ पे बात बहुत क्लियरली करी गई है कि if somebody is expose to more than one infected person, he और she can get the infection from any of all of them. यही बात जैसे मैंने आपको बताई कि अगर कोई एक इंसान अलग-अलग इन्फेक्टेड लोगों से मिलता है तो ऐसा हो भी सकता है कि सभी से वो इन्फेक्शन ले ले, या तो ऐसा हो, हो सकता है कि किसी से भी इन्फेक्शन ना ले। तो ये बात भी हमें देखने को मिलती है। इसके साथ साथ जो वी एस चौहान जी हैं, जो कि फॉर्मर डायरेक्टर हैं Delhi based International Centre for Genetic Engineering and Biotechnology, उनके अनुसार अगर हम लोग बात करें तो उन्होंने इस बात को कहा है कि ऐसी चीज़ें जो हैं हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं इनसे, ये इवेंचुअली हो जाती हैं अपने आप ही। अब कोई इंसान ऐसा जो भी प्रिकॉशंस ले सकता है वो लेगा, लेकिन अगर ऐसा होता है कि वो अलग-अलग लोगों से मिलता है जिन्हें अलग-अलग वेरिएंट हो रखा है, तो उसे भी वो वेरिएंट हो सकते हैं। ये बातें हमें देखने को मिलती हैं।
आगे बात करते हैं तो उन्होंने ये कहा है कि ये वायरस जो है ये मल्टीपल आप कह सकते हैं अपने आप में ही चेंज करता है अपनी बॉडी को अलग-अलग तरीके से। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि खुद में ही डेवलप करता है अपने आप को, इसलिए अलग-अलग वेरिएंट हमें देखने को मिलते हैं इसके। साथ ही साथ हमने ये भी देखा हुआ है कि ये डायरेक्टली हमारे इम्यूनिटी सिस्टम पे अटैक करता है। ओके, इसके साथ साथ यहाँ पे बताया जाता है कि जो भी पीरियड होता है जहाँ पे आप मान सकते हैं जब वो लोगों को इन्फेक्ट करता है, बस उस दौरान हमें आप कह सकते हैं यहाँ पे बचने की ज़रूरत हो जाती है और जो भी इंसान उस टाइम पे उनके कॉन्टैक्ट में आएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि उसे इन्फेक्शन होना है। इनकी बात माने अगर हम लोग तो इनके अनुसार ये डबल इन्फेक्शन जो है वो बहुत कॉमन होता है एच आई वी पेशेंट्स में। ओके, उन्हें काफ़ी बार अलग-अलग वेरिएंट के थ्रू आप कह सकते हैं इन्फेक्शन हो जाता है। ओके, आगे बात करते हैं कि आखिर ये रेयर नहीं है तो हम लोग को मतलब ऐसे कैसे जान सकते हैं हम लोग कि हम लोग इससे सरप्राइज भी नहीं हो सकते और रेयर भी नहीं है, तो ऐसा क्यों है, इसके बारे में पढ़ते हैं। देखिए जो प्रोबेबिलिटी है वो बहुत ही कम हो जाती है अगर हम लोग बात करें कि दो अलग-अलग इन्फेक्शन के वेरिएंट एक टाइम पे ही एक इंसान को हो जाएं। लेकिन जैसे कि केस हमें देखने को मिला है तो प्रोबेबिलिटी तो थोड़ी सी है पर बहुत ही कम है। आप सब जानते हैं यहाँ पे कि कोई अगर एक इन्फेक्टेड पर्सन जो कि आप कह सकते हैं दूसरे इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आएगा तो उसे ऑब्वियस सी बात है, मैंने बताया आपको कि उसे होना है। लेकिन यहाँ पर बताया जाता है कि अगर वो उस दौरान जहाँ पे वो, वो इन्फेक्शन फैलाता है उस दौरान वो किसी और से मिलता है तो आप कह सकते हैं सभी से वो इन्फेक्शन ले ले तो इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है। ओके, इसके साथ साथ ये भी मानना है कि जितना भी आप कह सकते हैं ये बहुत ही, अ, रेयर चांसेस हैं कि हर इंसान से वो इन्फेक्शन ले ले और अपनी बॉडी में वो दो अलग-अलग वेरिएंट या दो से ज़्यादा वेरिएंट रख सके। ओके, आगे बात करते हैं अगर हम लोग इस Belgian वुमेन के इस केस के बारे में, इसके बारे में भी काफ़ी अच्छी स्टडी यहाँ पर बताई गई है और ये स्टडी दी है शाहिद जामिल ने जो कि डायरेक्टर हैं Trivedi school of bioscience at the Ashoka university. और उनके अनुसार ये बात सामने में देखने को मिली है कि पहला केस हमें डॉक्यूमेंट्री में देखने को मिला है जहाँ पे एक वुमेन को दो अलग-अलग आप कह सकते हैं यहाँ पे वायरस के वेरिएंट हुए हैं। लेकिन हाँ, ऐसे बहुत सारे केसेस पूरे दुनिया में ज़रूर हुए होंगे, हमें अभी तक उनकी रिपोर्ट नहीं मिली है। कई बार हमने देखा होगा कि वो इंसान या तो खुद ही ठीक हो जाता होगा, या तो आप कह सकते हैं रिपोर्ट नहीं मिली हमें, या फिर उसकी इतनी बढ़िया तरीके से आप कह सकते हैं जांच नहीं करी गई है। तो केसेस तो ज़रूर होंगे, लेकिन हाँ पहला केस हमें मिला है तो इसलिए रेयर हम लोग चांसेस इसे बता सकते हैं। ओके, इसके साथ साथ इस केस के अंदर हम लोग को काफ़ी एक बड़ी चीज़ यहाँ भी देखने को मिली है कि एक ऐसी बॉडी हमें मिला है, एक ऐसा होस्ट मिल गया है जो कि दो इन्फेक्शंस को आप कह सकते हैं एक साथ रख सकता है अपनी बॉडी के अंदर। ओके, तो ऐसी काफ़ी, काफ़ी सारी बातें जो एक्सपर्ट्स के थ्रू हमें देखने को मिली हैं। और यही थी मेरी पूरा आज की वीडियो। तो I hope कि वीडियो से आपको कुछ चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपके कोई डाउट रह जाते हैं या कोई सजेशन है तो ज़रूर बताइए, मैं आपके सजेशन ज़रूर सुनूंगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.